तो राम राम सही बाईयों को क्याल है आप सबके उमीद करता हूं बहुत जदा बढ़िया होंगे बाईयों जब से वर्णा 2013 आए तब से लोग इस गाड़े के दिवाने हो गए है जब यह गाड़े लाउंच हो थी तो पहले देनी कई अब यह गाड़े की बुकिंग हो गई है और अब यह गाड़े आपको वेटिंग बिल रही है मतला अब ऐसे लेकि जाओ ले आओ कम से कम इस गाड़े की वेटिंग कितनी जबरदस्ता है रियल लाइफ में कितनी है वह आज के शीडियो में बताने वाले है तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना बहुत ही बहतरी वीडियो होने वाली है अगर आप वरना लेने का सोच रहे हैं और आप कंफ्यूज है कि इसकी जो टर्बो इंजिन की आव कि आपको हाइड्रोलिक आपको नौर्मल यहां पर आपको हाइड्रोलिक आपको इंजिन की आवाज कि पास्ति अच्छे से लिट्टर भी करता है अवास नहीं करता है हला कि फाक हुआ ऑखकल नौर्टर भी तरफको नौर्म मुद्ण की आपको आपको जोर। पास्ति आप करना है अभास नहीं करने है वास्ति कि अभ व तुझे एक बार कमेंट करके बताओ कड़ी के आवाज कैसे लगी परसनली मैं बताओं तो डीजल इंजन की इस गाड़ी में जरुवत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि जो वड़ना डीजल आती थी है वो डिसकंटिनियू कर दे गई है तो उसी की वज़े से एक तर्बो इंजन ने गाड़ी में इंट्रिडूस किया गया है जिसके विए से अब जो लोग पावर लेना चाहते है पावर के शुकीन है तो वो लोग तर्बो इंजन ले सकते हैं जो की 160 PS की पावर और 253 NM का टॉर्क पूर्डूस करता है मतला बहुत की ज़्यादा फास्ट है इसा यकीन वानों 10 से अंदर अंद एक आड़ी सोगी स्पीड पकड़ लेगी और सिक स्पीड का मैनुएल और सेवन स्पीड डी सीडी गेर बोक्स भी इसमें आपको मिलने वाला है हलाकि average के साथ थोड़ा सा compromise करना पड़ेगा आपको लेकिन वह भी चलता है बाकि जो लोग पावर के शोकीन है उनके लिए यह वाला इंजन बना है दोस्तों आप मुझे कमेंट करें बताओ आपके हिसाब से आप टर्बो की तरफ जाना जाएंगे या फिर नॉर्मल पेटरोल इंजन की तरफ जाना जाएंगे नॉर्मल इंजन आपको average देगा और लेकिन जो इसका टर्बो इंजन है वो आपको पावर और परफॉर्मस देगा तो य